डियर एस्पिरेंट, Manu Academy के जॉब अपडेट में आप लोगों का फिर से एक बार स्वागत है। आज हमारा फिर से डिस्कशन होने वाला है राजस्थान कर्मचारी चयन आयोग जयपुर के बारे में। इससे पहले हम लोगों ने मोटर व्हीकल सब इंस्पेक्टर के बारे में खूब सारा डिस्कशन किया है, बट उतना डिस्कशन की ज़रूरत यहाँ पे नहीं है। नंबर ऑफ वैकेंसी देखोगे आप तो यहाँ पे टोटल वैकेंसी है 1092। आप कहोगे भैया बड़ी खुशी की बात है, इतना ज़्यादा पोस्ट आई हुई है, पर सभी को खुश नहीं होना है। मुझे लगता है कि यहाँ पे जो लिखा हुआ है ना, कनिष्ठ अभियंता संयुक्त सीधी भर्ती 2022, यहाँ पे कट करके लिख देना चाहिए, संयुक्त के जगह पे सिविल कर दो भैया, क्योंकि यहाँ पे जो वैकेंसी है वो तो पूरी की पूरी सिविल के लिए है। बाकी लोगों को क्या है, बाकी लोगों को बस प्रसाद मिल गया कि भैया चलिए कथा के पांचों अध्याय पूरे हो गए हैं, आप प्रसाद लेके जाइएगा। सिविल वालों से कहा गया कि आप रुकिए, आप तो खाना पीना खा के जाना। इस चैनल पे काफी ऑटोमोबाइल के स्टूडेंट हैं, वो कहेंगे कि हमारे लिए क्या है, तो भैया आपको तो इनवाइट ही नहीं किया गया है। खैर कोई नहीं, मैकेनिकल का हमेशा एवरग्रीन बोल के पीछे से काट लिया जाता है, तो क्या ही कर सकते हैं। बात करते हैं अब वैकेंसी की, तो यहाँ पे वैकेंसी आपको नजर आ रही है जूनियर इंजीनियर सिविल डिग्री धारक, मतलब बी या बीटेक किया हुआ है, तो टोटल पोस्ट है 390। यहाँ पे अनुसूचित क्षेत्र वाली 32 टोटल हो जाती है 422। तो यहाँ पे इतना डिस्कशन की जरूरत है नहीं, आप देख पाओगे कि आपके डिपार्टमेंट के लिए कितनी वैकेंसी है। ये वैकेंसी भी सिविल डिप्लोमा के लिए है, ये फिर सिविल डिग्री धारक के लिए, फिर सिविल डिप्लोमा के लिए है। अब यहाँ पे थोड़ा सा प्रसाद के नाम पे यहाँ पे जूनियर इंजीनियर यांत्रिकी एंड विद्युत, मतलब इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल को तो ये फ्यूज कर देते हैं हर बात में, कहते हैं कि भाई तुम मिल के रहो ना, तुम्हारे अंदर दरार क्यों डालें हम, तो दोनों को मिला के दे दिया इन्होंने प्रसाद के रूप में 37 पोस्ट। ठीक है, नीचे उसी तरीके से डिप्लोमा वालों को मिला दिया कि ठीक है, अगर डिग्री वाले मिल रहे हैं मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल वाले, तो डिप्लोमा वाले तुमको क्यों प्रॉब्लम हो रही है, तुम दोनों भी मिल जाओ और तुम दोनों भी ले लो 26 पोस्ट और मजे करो, खूब फॉर्म भरो और खूब सिलेक्शन लो। बाकी सारा जो भी पोस्ट आप देखोगे यहाँ पे सिविल, सिविल ये भी विद्युत के लिए थोड़ा सा अलग से दे दिया गया है, बट मतलब सबसे ज़्यादा कटा है मैकेनिकल वालों का, और यहाँ पे सिविल सिविल करते करते सारी पोस्ट खत्म हो जाती हैं। टोटल पोस्ट हैं एक हज़ार बानवे, मतलब इतनी सारी पोस्ट हैं और मैकेनिकल को क्या मिला, बाबा जी का ठुल्लू। खैर यहाँ पे आप देख लेना भाई कि अगर आप फॉर्म भर रहे हो तो इस बात का ध्यान रखना कि जिस मेरिट में आप फॉर्म को भरोगे, मतलब जो सा डिपार्टमेंट आप सेलेक्ट करोगे उसी के हिसाब से आपको यहाँ पे पोस्टिंग दिया जाएगा, तो इस बात का ध्यान रखना। बाकी किस तरीके से एप्लीकेशन करना है मुझे नहीं लगता कि इसके बारे में बहुत ज़्यादा डिस्कशन की ज़रूरत है। ऑलरेडी आपका रजिस्ट्रेशन इस पे होगा, नहीं होगा तो जाके कर लीजिए इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे, तो वहाँ पे फॉर्म मिल जाएगा, आप फिलअप कर लीजिएगा। एक वीडियो मैंने मोटर व्हीकल सब इंस्पेक्टर के लिए बनाया था कि किस तरीके से फिलअप करना है, लास्ट में आपको मिल जाएगी। जो लोग नए हैं किस तरीके से रजिस्ट्रेशन करना है वहाँ पे बताया हुआ है, तो वो वीडियो आप देख लेना। बाकी यहाँ पे सीटें डिवाइड कर रखा है, तो इसको डिस्कशन की इतनी ज़रूरत है नहीं, ये सब तो बात की बातें हैं। पहले आप ये देख लो कि फॉर्म फिलअप करना है, कैसे करना है, डिटेल मेंशन किया गया है। कुछ चीज़ें समझ में नहीं आती हैं तो एक बार रीड आउट जरूर कर लेना, ऐसा नहीं है कि ऐसे ही भर दो। बाकी कोई कंफ्यूजन होता है पढ़ने के बाद भी चीज़ें समझ में नहीं आ रही हैं तो हम लोग तो यहाँ पे हैं ही बताने के लिए। बाकी एज सच एडवर्टीजमेंट में ऐसा कुछ स्पेसिफिक नहीं है जिसके बारे में मैं डिस्कशन करूं। यहाँ पे सैलरी मेंशन किया गया है, लेवल टेन की सैलरी है, तो सैलरी तो तब मिलेगी जब पहले सिलेक्शन लोगे, तो पहले सिलेक्शन के बारे में सोचिए, सैलरी और बाकी बातें बाद में कर लेना। यहाँ पे क्राइटेरिया मेंशन किया गया है, यहाँ पे एज मेंशन किया गया है, ये सारी डिटेल है। एज सच मुझे लगता है कि आपने ग्रेजुएशन कर लिया है, डिप्लोमा कर लिया है, तो इतने सारे डिस्कशन की ज़रूरत है नहीं। एडवर्टीजमेंट मैं अपने Telegram channel at the rate Manu academy पे शेयर कर दूंगा, आप चाहो खुद से भी इसकी ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हो, वहाँ पे भी ऐसा कोई रॉकेट साइंस नहीं है जो आपको समझ में नहीं आएगा। तो ये सारा पूरा आपका डिटेल एडवर्टीजमेंट रहा। इन शॉर्ट आपको एक नोटिस की तरह मुझे बताना था कि भाई एक वैकेंसी और आ गई है, अगर आप प्रिपरेशन नहीं कर रहे हो तो शुरू कर दीजिए, शायद इस तरीके से वैकेंसी आती रहेंगी। चलिए, this is the end of this video, thank you, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए all the best, good luck.